वर्ष 2050 में जैसा कि हम जानते हैं कि दुनिया गैर्मान्यता प्राप्थ हो सकती है। स्वायत गवाहनों के साथ मिलकर इन शहरों की तस्वीर लें, ड्रोन आपके दर्वाजे पर सामान पहुँचाते हैं। एक AI सिस्टम इतना उननत है कि वे मनुष्यों से लगभग अप्रभिद्य हैं। यहां एक ऐसा भविष है जो बहुत दूर नहीं है। कुछ प्रतिभाशानी दिमागों के पास भविष में क्या हो सकता है, इस पर अपनी बात कहते हैं। SpaceX और Tesla के पीछे दिमाग रखने वाले Elon Musk का मानना है कि 2050 तक हम लगेवल मंगल ग्रह पर पैर रखेंगे बलकि वहां रह रहे होंगे। वहां एक ऐसे भविष की कलपना करता है जहां मनुष बहु ग्रहों की प्रजातिया है। इस बीच भविषवादी मिचियो काकू भविषवाणी करता है कि internet हमारे संपर्क लेंस में होगा। कलपना कीजिये कि पलके जप्ताना और तुरंद ऑनलाइन जाना आपके शाब्दिक आंखों पर दुनिया की जानकारी है। ये कई भविषवाणीों में से कुछ है जो विशेशग्य 2050 में हमारी दुनिया के बारे में कर रही है। लेकिन वर्तमान में हमारे लिए इसका क्या मतलब है? इसका मतलब है कि हमें तयार होने की जरूरत है। भविश्य के लिए तयारी करना सिर्फ इतना ही नहीं है। आपको इस भविश्य की दुनिया में इसकी आवशक्ता होगी। AI और स्वचालन के उदे के साथ रचनात्मक्ता, महत्वकूर्ण सोच और भावनात्मक बुद्धिमक्ता पहले से कहीं अधिक मूल्यवान हो जाएग या एक ऐसी दुनिया की कलपना करे जहां आभासी वास्तविकता इतनी उन्नत है। यह वास्तविक चीज से अप्रभिग्य है। भविश्यवादी रे कुर्जवील का मानना है कि 2050 अभूतपूर्व तक्नीकी विकास का समय होगा। वह भविश्यवाणी करता है कि हम तक्नी में यहाँ प्रभावित करने की क्षमता है कि दुनिया कैसी दिखेगी।